हिस्ट्री के क्विक रिवीजन सेशन का आज का हमारा टॉपिक है द पूना पैक्ट, यानी कि पूना समझौता, जो कि 24 सितंबर 1932 को हुआ था। इससे पहले कल मैंने आपको बताया था कि गांधी जी के आमरण अनशन के बाद 24 सितंबर 1932 को मदन मोहन मालवीय, सी राजगोपालाचारी, राजेंद्र प्रसाद और पुरुषोत्तम दास के प्रयत्नों से गांधी जी एंड अंबेडकर के मध्य एक समझौता हुआ, जिसे हम लोग पूना समझौता के नाम से जानते हैं। ध्यान दीजिएगा, इस समझौते में गांधी जी ने हस्ताक्षर नहीं किए थे। दलित वर्ग की ओर से डॉक्टर अंबेडकर ने और शेष हिंदू जाति की ओर से पंडित मदन मोहन मालवीय ने इस पर हस्ताक्षर किए थे। ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद कर लेना है। अब हम लोग आज के टॉपिक पे आते हैं कि पूना समझौता के अंतर्गत क्या-क्या हुआ था। इससे पहले वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। देखिए, इस समझौता के अंतर्गत तीन चीज़ें हुई थी, तीनों ही चीज़ों को आपको अच्छे से याद कर लेना है, सीधे एग्जाम में डायरेक्टली स्टेटमेंट के रूप में आते हैं। पहला था कि दलित वर्ग के लिए पृथक निर्वाचन मंडल समाप्त कर दिया गया। दूसरा क्या था, प्रांतीय विधानमंडल में दलितों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या इकहत्तर से बढ़ाकर के 148 कर दी गई, इकहत्तर से बढ़ाकर 148 कर दी गई प्रांतीय विधानमंडल में। अब केंद्रीय विधानमंडल की बात की जाए तो तीसरी चीज़ क्या हुई, केंद्रीय विधानमंडल में दलित वर्गों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या 18% की वृद्धि की गई। तीन चीज़ें हुई, याद कर लीजिएगा। पृथक निर्वाचन मंडल समाप्त कर दिया गया, प्रांतीय विधानमंडल में इकहत्तर से बढ़ाकर के 148 कर दी गई, केंद्रीय विधानमंडल में दलित वर्गों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या में 18% की वृद्धि की गई। इसके बाद क्या होता है कि तृतीय गोलमेज सम्मेलन जो कि 17 नवंबर से 24 दिसंबर 1932 के मध्य हुआ, इसमें जो है 17 नवंबर 1932 को लंदन में तीसरा गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया। कांग्रेस ने इस सम्मेलन का बहिष्कार किया और इस सम्मेलन में भारत सरकार अधिनियम 1935 के लिए एक ठोस योजना का अंतिम रूप पेश किया गया। याद रख लीजिएगा, ये भी स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है कि किस सम्मेलन में, यानी कि जो तीसरा सम्मेलन हुआ था उसी में ही जो है भारत सरकार अधिनियम 1935 के लिए एक ठोस योजना का अंतिम रूप से पेश किया गया था। तो देखिए, हिस्ट्री का क्विक रिवीजन सेशन था ये। कल हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो दूसरा सविनय अवज्ञा आंदोलन का अंत कैसे हुआ। Thank you.